समस्ते गाइस राजे शेफ और मैस्ते टेक और इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूँ Realme X2 की टॉप और हिडेन फीचर्स के बारे में यह फोन रिसेंटली इंडिया में लॉंच हो है और बहुत ही सॉलिड ओफरिंग है यह रियलमी की ओर से रिडमी के ओफरिंग्स को यह बहुत ही अच्छा कॉंपटेशन देता है और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ इस फोन की डिटेल स्पेसिफिकेशन और साथ ही साथ इसकी कुछ हिडेन और इंपोर्टेंट फीचर्स के बारे में लेकिन वीडियो स्टाट करने के पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बारा है और आपको इस तरह की वीडियो पसंद है लेटेस्ट स्मार्टफोन के बारे में जाना है उनकी कंपारिजन, इंडेफ्थ त्यूटोरियल्स, उनके नए फीचर्स को लेके तो आपको हमारे चैनल पसंद आएगा इसलिए नीचे सब्सक्राइब बटन दबाईएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजेगा वो बता देता हूँ, यह फोन की जो गेमिंग एसपेक्ट है और जो इसका क्यामरा परफॉर्मेंस है, यह दोनों ही इसकी हाइलाइट्स है और इसकी स्पेक्स जो है, इसकी प्राइस के हिसाथ से बहुत ही सॉलिड है इस फोन में आपको मिल रहा है एक 6.4 इंच का सूपर अमोलेड FHD प्लस रेसिलूशन का डिस्प्ले जो की गोरिला ग्लास 5 से प्रोटेक्टेड है पीछे भी आपको एक गोरिला ग्लास 5 ही मिल रहा है फोन की जो बिल्ड कॉलिटी है, बहुत ही अच्छी है इंटर्नली आपको मिल रहा है इस फोन में एक स्नापडागन 730G चिपसेट जो की गेमिंग के लिए उप्टिमाइज़ है और 8 नानोमीटर पे बेस्ट है डेडिकेटेड माइक्रो एजडी कार्ड स्लोट भी मिलता है कामरा की बात करें तो आपको पीछे में एक क्वाड कामरा सेटप मिल रहा है जो इंक्लूड करता है प्राइमरी सामसंग का GW1 64 मेगा पिक्सल का सेंसर F1.8 अपेचर के साथ एक 8 मेगा पिक्सल का अल्ट्रा वाइड अंगल सेंसर और एक पोट्रेट सेंसर और डेप सेंसर बैटरी में आपको मिल रहा है 4000 MES की बैटरी जो की स्नाप्रागन 730G के साथ अगर आप कपल करेंगे तो इंशूर करेगा कि आपका फोन जो है अराम से एक पूरे दिन का हेवी यूज निकाल ले और एक जो अच्छी बात है वो यह है कि रियल्मी ने इस फोन के साथ दिया है अपना VOOC 3.0 चार्जर 30 वाट का चार्जर है और इस चार्जर इस फोन को बहुत ही जल्दी एक घंटे के अंदर चार्ज कर देता है फुल इंप्रेसिव बात यह है कि यह चार्जर बंडल किया जाता है फोन के साथ जो कि बहुत रेर है जिनरली 20,000 के अंदर जितने भी स्मार्टफोन अभी थक इंडियन स्मार्टफोन मार्केट में आए है उनमें आपको 18W या 20W का ही चार्जर मिल है लेकिन रियलमी एक पहला कंपनी है जो कि अपने फोन के साथ एक 30W का चार्जर दे रहे और स्पेक्स की बात करूँ तो आपको इस फोन में एक इन डिस्प्ले फिंगर्प्रिंट स्कैनर मिल रहा है और यही मेरा एक कंप्लेन है इस फोन को लेकर कि इस फोन में आपको Android 10 नहीं बल्कि Android 9.5 मिल रहा है इसका जो Android 10 और ColorOS 7 अपडेट है वो रियलमी ने प्रॉमिस किया है कि नेक्स्ट कॉर्टर यानि कि कॉर्टर वांट 2020 में आएगा जो मेरे हिसाब से लेट है अल्रेड़ी Android 10 को निकले हुए काफी टाइम हो चुका है दो-तीन महिने के उपर हो गया है तो अभी आपके पास कोई excuse नहीं है कि आप एक नया smartphone निकाल रहे है Android pipe प्राइजिंग की बात करू तो यह फोन की जो 4GB, 64GB variant है वो आपको मिल जाएगी सिर्फ 17,000 रुपीज में जो की killer pricing है यह pricing जो है वो Realme X2 को पहला smartphone भी बना देता है इंडिया में launch होने वाला जिसमें आपको Snapdragon 730G chipset मिल रहा है सब 20,000 range में Redmi K20 की जो pricing है वो initially 20,000 से जादा थी और अभी discount के बाद आपको यह phone जरूर मिल जाएगा 20,000 में लेकिन Realme ने यहाँ पर Redmi K20 को undercat किया है अपने pricing से बेस variant जो 4GB वाला है वो तो आपको 17,000 में मिल रहा है जो 6GB RAM और 128GB variant है वो आपको 19,000 में मिल रहा है जो अभी भी Redmi K20 से सस्ता है और उसमें आपको Snapdragon 730 chip मिल रहा है ना कि 730G और अगर आप Realme X2 लेने का सोच ही रहे हो और सोच रहे हो कि आप 6GB 128GB variant होगे 19,000 में तो मेरा recommendation है कि आप 1000 रुपे जादा ही spend कर दो और 8GB 128GB variant ले लो जो आपको मिलेगा सिर्फ 20,000 में तो basically 6GB 128GB storage variant और 8GB RAM और 128GB storage variant की बीच में सिर्फ 1000 रुपे का अंतर है ये pricing इस तरह से किया ही गया है कि Realme को चाहिए कि लोग 8GB RAM variant ही ले और अगर आप heavy games खेलते हो, hardcore user हो तो 1000 रुपे एकसा spend करके 8GB RAM variant ले लीजेगा तो ये तो होगे Realme X2 की detailed specs और pricing की बात अब मैं आपको बताता हूँ, इस phone की कुछ hidden features, कुछ key features, कुछ pros और cons जो आपको इसके spec sheet को देखके नहीं बता चलेगा जो Realme X2 की 6.4 inch Super AMOLED display है, इसकी quality बहुत ही अच्छी है लेकिन ये ध्यार में रखेगा कि एक HDR panel नहीं है बहुत लोगों को ये misconception है, ये misinformation है market में कि जो Realme X2 की 6.4 inch AMOLED display है, वो HDR support करता है, लेकिन ऐसा नहीं है ये सिर्फ एक normal Super AMOLED panel है, अच्छी quality का है, super brightness, super viewing angles, color, contrast, सब कुछ अच्छा है लेकिन HDR support नहीं है It's not a deal breaker, प्लस आपको ये भी ध्यान में रखना है कि 20,000 के अंदर ऐसे बहुती कम स्मार्टफोन अभी तर्लाउंच होए इंडिया में जो Super AMOLED panel देते हैं, जिसमें HDR support हो Redmi Note 8 Pro में आपको HDR capable display मिलता है लेकिन उसमें आपको LCD panel मिल रहा है, नाकि एक AMOLED panel एक जो अच्छी बात है Realme X2 की वो ये है कि इसमें आपको Widevine DRM support मिल रहा है और साथी साथ Prime Video और Netflix ने इस device को certified कर दिया है तो इसका मतलब है कि आप Prime Video और Netflix से HD में content स्ट्रीम कर सकते हैं इस phone में, जेनरली हम लोग अभी तक देखे है कि बहुत सारे phones launch होए जिसमें Widevine DRM support है याने कि they are capable of playing back HD content from Netflix और Prime Video लेकिन क्या होता है कि since devices certified नहीं होते है तो जो stream है वो 480p resolution की होती है लेकिन यहां पर Realme ने ensure किया है कि Realme X2 जो है वो certified है Prime Video और Netflix के दवारा उनके servers दवारा और इसलिए इसमें आप Full HD content आराम से stream कर सकते हैं इन services से अब मैं आपको Realme X2 की जो quad camera setup है उससे related कुछ interesting चीज़े बता देता हूँ अगर आप इसकी spec sheet देखेंगे तो आप देखेंगे कि यह phone जो है 4K videos record कर सकता है 30 fps में इसमें आपको super slow motion support भी मिल रहा है 960 fps पे लेकिन इसमें थोड़ा catch है पहला और इसमें जो थोड़ा bummer है surprising omission है मेरे हिसाब से वो यह है कि Realme X2 में जो 4K video recording है उसमें EIA support नहीं है और अगर है भी तो it's not working properly 4K videos बहुत ही jittery record होता है इस phone से surprising बात है क्योंकि अभी तक हमने बहुत सारे phones में देखा है कि 4K में EIA support है budget smartphone जो 20,000 के अंदर ही है यहाँ पर twist यह है कि Realme X2 में जो आप full HD 60 fps videos record कर रहे हैं उसमें आपको EIA support मिल रहे है जो हमने अभी तक generally budget smartphones में नहीं देखा है क्योंकि 60 fps होते ही video की जो data rate है और stream है इत्ती ज़्यादा intense हो जाती है कि phones प्रोसेस नहीं कर पाते हैं उसमें EIA support मिल रहे हैं तो यह surprising है और puzzling है एक तरफ से क्यों आपको फिर 4K में EIA support में मिल रहे है में भी हो सकता है कि Realme future में एक software update के थुरू इस phone में 4K EIA support ले आए और एक जो interesting feature है Realme X2 में video recording को लेके वो है ultra steady mode यह एक ऐसा feature है जो अभी तक हमने सिर्फ flagship Samsung के smart phones और जो उसकी mid range Galaxy A50S है उसमें देखा है और यह बहुत surprising एक तरफ से बहुत अच्छी बात है कि Realme ने इसे Realme X2 में दिया है तो ultra steady mode में क्या होता है कि phone जो है जो 8MP का ultra wide angle camera है उसे use करेगा videos record करने के लिए और इसमें as the name suggests ultra steady तो video की जो footage है वो बहुत ही steady आएगी जितने भी stutters, shakes होंगे यह सब phone जो है उसे compensate कर देगा आपको वीडियो में नहीं समझ में आएगा video एक तम super smooth आएगी एक जो चीज है यहां पे पर कि आप ultra steady mode में वीडियो को सिर्फ full HD 60fps resolution पर record कर सकते है 4K support नहीं है लेकिन यह mode perfect है अगर आपको कोई action movement capture करना है सब्सक्राइब कुछ video record करना चाहते हैं जिसमें आप दौड रहे हैं या किसी गाड़ी में है जहां पर बहुत shake है या कुछ भी है ऐसा कोई भी situation है जहां पर बहुत ही जादा movement हो रहा है आपके हाथ का और phone एकदम stable नहीं है तब आपको ultra study mode use करना चाहिए videos record करने के लिए आप normally भी जो 8 megapixel वाला shooter है white angle वाला उससे videos record कर सकते है realme x2 में यह previous realme phones में नहीं था और company ने software update के थ्रूँ आड़ किया लेकिन realme x2 में फीचर आपको inbuilt मिल रहा अल्टर वाइड आइंगल कामरा से videos record करने का I think one of the most interesting features जो है realme x2 का वो है bokeh video तो अगर आपने realme x2 की presentation और marketing slides देखी होगी तो इसमें realme ने highlight कि इस phone में आप bokeh videos record कर सकते हैं अब surprising thing है आप सिर्फ rear camera से नहीं बलकि जो front 32 megapixel की selfie shooter है उससे भी bokeh videos record कर सकते हैं 20,000 में अभी तक I don't think कि कोई ऐसा phone इंडिया में अभी तक launch हुआ था जो bokeh video feature support करता है in fact बहुत ही कम flagship smartphones में आपको यह feature मिलता है तो यह बहुत impressive है and kudos to realme here कि उन्होंने यह feature realme x2 में दिया है इस mode में लेकिन आपकी जो video capture है वो full HD 30 fps पे limited रहेगी 4K या 60 fps full HD resolution का support यहां पे नहीं है video recording related एक जो notable omission आ रहे है आपका realme x2 में जो आपको Redmi Note 8 Pro में मिलता है या Moto One Action में मिल रहा है वो है जो macro camera है उससे videos record करने का यहां पे आप macro video नहीं record कर सकते हैं क्योंकि macro camera support नहीं करता है video recording दो और जो interesting features मैंने देखे हैं realme x2 में वो है o roaming और dual wifi तो o roaming क्या है basically आपको realme x2 में एक virtual SIM card मिलता है तो और उससे आप activate कर सकते हैं जब भी आप internationally travel कर रहे हो mobile data के लिए o roaming करके application है color OS में आप उससे जाए उसमें जाके जो भी package जिस country में आप जा रहे है या जिस region में आप जा रहे हैं उससे select करिए package अक्टिवेट कर लिजए daily या weekly wise और फिर आपको कुछ नहीं कर रहे हैं जैसे ही आप international जाएंगे उस region में package को activate करिए और आपको अपने realme x2 में mobile data मिलेगा packages जो है reasonable है जाद expensive price नहीं है लेकिन उत्में चीत नहीं है जितना suppose अकर आप Hong Kong और वहां के एक local SIM खरीदते हैं तो वहां पर जो data charges आप देंगे वो जादा सस्ता होगा compared to what o roaming is charging on the realme x2 लेकिन तो भी convenience factor आप देखेंगे तो o roaming is obviously better and in case आप को package खरीदते हैं o roaming में और उससे फिर activate नहीं करते हैं तो within 30 days वो पैसा भी आपका refund हो जाएगा realme x2 me जो एक और मैंने useful feature देखा है वो है dual wifi speed up का इसमें क्या होता कि phone जो है दो wifi network एक 2.4 GHz, एक 5 GHz दोनों पे एक साथ connect करेगा एक primary connection होगा, एक secondary connection होगा और phone जो है दोनों से एक ही बार में data pull करेगा यानिकि दोनों connections को यह एक ही साथ एक बार में use करेगा better internet browsing experience देने के लिए catch यहाँ पर यह है कि यह जो feature है यह limited applications के साथ काम करता है जो include करता है Facebook, YouTube, जो stock browser app है और Amazon, that's it तो अगर आप सोच रहे थे कि आप यह feature use करके दो wifi network से एक साथ connect करके कोई बड़ी file को जन्दी download कर पाएंगे तो sadly ऐसा नहीं है यह भी धियान में रखेगा कि अगर आप टाइमरी wifi network से disconnect करते हैं या फिर जो secondary wifi network है उसकी connectivity अच्छी नहीं है तो phone automatically उससे disconnect करतेगा तो इस video के लिए बस इतना ही दोस्तों इस video में मैंने आपको कुछ useful realme X2 के features के बारे में बताया हो ऐसा है तो हमारे चैनल पर जरूर सब्सक्राइब करिएगा और इस video को like और share करना मत भूलेगा धन्यवाद